जी हाँ फरान अख्तर और शीवानी दान्देकर के घर पहुची हाल ही में रिया चकरवर्ती SSR की गर्फरिंड रही रिया चकरवर्ती जब वहाँ पहुची तो काफे जादा मीडिया से दूरी बना रही थी तो औरती भी नजर आ रही थी भागती फिरती और कैमरे से नजर अंदास कैमरे केकर पूरी तरह से कैमरे से पुदूरिया बना रही थी रिया इस वक्त किसी को जवाब देने के हाल में नहीं है यही कहना था रुमी जांफरी का कि रिया बहुत जादा स्ट्रेस्ट है mentally stressed है और इस वक्त परिशान करना सही नहीं कि वो जस असतिति से गुजर रही है mentally उनके साथ क्या हो रहा है और क्या उनकी और इस साहार के साथ था इसे बाकी में शब्दों से बया करना आसान नहीं है रिया चकरवर्ती अपने इस दुख के पल को कैसे भुलाए किसका सहारा ले इस बारे में उन्होंने सोचा फिर रिया को फरहान और शिबानी ने सहारा दिया कहा जाता है कि शिबानी और रिया बहुत टाइम से अच्छे दोस्त है जिसके कारण रिया उनके बहुत करीब बहुत जादा नजर आती है गाली में शिबानी उन्हें बैठा कर उन्हीं संभालती वी उन्हीं सहारा देते नजर आये बतादे हम आपको इससे पहले एससार की जाने पर उन्हें ट्रिब्यूट देते वे परहान अख्तर ने सोशल मीडिया पर एक बहुत खोश्रा सा पोश्ट शेर किया था उसमें दुखता दर्द था और उनके स्थिती के बारे में जिक्र करते वे उनकी आत्मा को शांती मिले इसकी दुआ करते वे परहान अख्तर ने कहीं राज बातों बातों में खोल दिये थे कवीता के जरीयों उन्होंने श्रद्धाजली अर्पित करते वे SSR की हर तकलीफ को छोटे-छोटे शब्दों से इशाड़े-शाड़े में बया किया था Next 9 ये जुन से ग्रिप्तिक रिपोर्ट